नमस्कार दोस्तों, मार्केट ऑल टाइम हाई चल रहा है, तो ऐसे में हम लोग कहाँ पे investment करें। खास करके अगर हम लोग mutual fund इन्वेस्टर्स की बात करते हैं तो वो बड़ा परेशान रहते हैं कि क्या मुझे अभी सेंसेक्स में, निफ्टी में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, यानी कि इंडेक्सेस में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, क्योंकि ये सब ऑल टाइम हाई के अप्रॉक्स ट्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं पैसे डालता हूँ तो मुझे यूनिट्स काफ़ी महंगी मिलेंगी, अगर मार्केट डाउन आ जाता है तो फिर वहाँ पर मुझे नुकसान होगा। तो हम ऐसा क्या करें कि हमारा पैसा इक्विटी में भी जाए, हमें बेहतर रिटर्न भी निकल करके आए और हमारा पैसा उतना ज़्यादा रिस्की भी ना हो, यानी कि वॉलेटाइल मार्केट को बीट कर सके, ऐसा कोई investment ऑप्शन हमें चाहिए। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप लोग Mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप लोगों के सामने बैलेंस्ड Advantage fund है। Mutual fund में हर एएमसी के पास बैलेंस्ड Advantage fund होता है। इसके इंपॉर्टेंस को बताऊंगा और लॉन्ग टर्म्स के गोल में ये किस तरह से आपकी मदद कर सकता है, जिससे कि आप लोगों को अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग हर तरीके के मार्केट में आसानी से करने का मौका मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ हेल्पफुल जरूर लगेगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों को लगता है कि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो। और अगर आप लोग फ्यूचर में भी कुछ वीडियोस चाहते हैं इससे रिलेटेड तो आप लोग नीचे कॉमेंट कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो उन वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी आ सकेंगी। तो Mutual fund में बैलेंस्ड Advantage fund का मतलब क्या होता है? बैलेंस्ड का आप लोगों को मतलब है कि हर तरीके से मैनेज करके रखना, ठीक है, यानी कि ज़्यादा पलड़ा ना ऊपर की तरफ हो ना ज़्यादा नीचे की तरफ हो, यानी कि अप्रॉक्स इक्वल हो। आप लोगों का जो Mutual fund है, कोई भी एएमसी आप लोगों को ऑफर कर रही है, चाहे वो एसबीआई, चाहे एबी आदित्य बिरला या फिर निप्पॉन इंडिया, कोई भी आप लोगों को एएमसी अगर इस तरह के फंड ऑफर कर रही है तो उसका मतलब ये है कि आप लोगों का पैसा ऐसी जगह पे डालेगी जहां पे एक्सपोजर जो है वो बहुत ज़्यादा ना हो, ठीक है। तो इसको आप लोग दो तरीके से समझ सकते हैं। एक्सपोजर का मतलब होता है कि इक्विटी और डेप्ट, इन दोनों में आप लोगों की सिक्योरिटी डिसाइड होती है। जितना ज़्यादा इक्विटी में आपका पैसा होगा उतना ज़्यादा रिस्क बढ़ जाता है, जितना ज़्यादा डेप्ट में पैसा आप लोगों का होगा उतना कम रिस्क हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर आपका रिस्क को बढ़ाना है तो इक्विटी में investment आपका ज़्यादा होता है, ठीक है, लेकिन रिवॉर्ड्स भी उतने ही ज़्यादा निकल करके आते हैं, लेकिन रिस्क भी उतना ही ज़्यादा होता है। जितना ज़्यादा रिस्क लेंगे उतने अच्छे रिवॉर्ड निकल करके आएंगे। तो ये तो पहला काम हो गया। दूसरा काम होता है कि जब भी ऑल टाइम हाई पे मार्केट रहता है ना, तो ये लोग क्या करते हैं कि इक्विटी में investment कम करते हैं, डेप्ट की तरफ investment ज़्यादा होता है। और अगर मार्केट ऑल टाइम लो पे है, यानी कि मार्केट में क्रैश आ चुका है, तो ये इक्विटी में investment करते हैं, कुछ अच्छे स्टॉक्स की अच्छी वैल्यूएशन पे उनको बाई करने की कोशिश करते हैं। तो ये दो काम होते हैं, एक तो एक इक्विटी का और डेप्ट का बैलेंस मेंटेन करके रखते हैं कि फंड जो है आपका वो बहुत ज़्यादा रिस्की ना हो पाए और आप लोगों को एक डिसेंट रिटर्न निकाल करके देता रहे। दूसरी चीज़ कि अगर ऑल टाइम हाई पे मार्केट है या फिर ऑल टाइम लो पे है या फिर मार्केट क्रैश हुआ है, जैसे कि कोविड की वजह से दो बार हम लोगों ने मार्केट क्रैश देखा, एक फर्स्ट फर्स्ट वेव में जो कि हम लोगों की आई थी 2020 में मार्च के अप्रॉक्स, और उसी सेकेंड वेव भी आई थी 2021 मार्च के अप्रॉक्स। तो दोनों ही लगभग एक साल के अंतराल में हम लोगों ने मार्केट का थोड़ा बहुत बॉटम देखा, बॉटम देखा यानी कि मार्केट ऊपरी स्तरों से काफ़ी नीचे तक गिरा। तो इन दोनों में ही बैलेंस्ड Advantage fund में अगर आपने investment करा होगा तो कुछ अच्छे स्टॉक की अच्छी वैल्यूएशन पे फंड मैनेजर ने इन्वेस्ट करा होगा। तो अगर आप लोग भी बैलेंस्ड Advantage fund में investment करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो प्योर इक्विटी वाले फंड होते हैं, लार्ज कैप के, मिड कैप के, स्मॉल कैप के, मल्टी कैप के, तो इनका काम क्या होता है ना कि अगर लार्ज कैप के हैं तो अगर आपका पैसा जा रहा है इनके पास तो उनको इन्वेस्ट करना ही करना है, चाहे मार्केट ऑल टाइम हाई पे हो या फिर ऑल टाइम लो पे हो। तो Balance Advantage fund में थोड़ा सा आप लोगों का ये एडवांटेज आप लोगों को मिल जाता है कि आपका पैसा जो है वो ऑल टाइम हाई मार्केट में पूरे में ना इन्वेस्ट होकर के दूसरी जगह भी जाता है, जिससे कि आपका पैसा जो है बहुत अच्छे रिटर्न निकाल करके तो नहीं दे सकते। देखिए प्योर इक्विटी में रिस्क है, उतना ज़्यादा रिवॉर्ड है, लेकिन Balance Advantage fund में आपका रिस्क प्योर इक्विटी वाले से कम है, लेकिन जो रिवॉर्ड है वो भी अच्छा है और मिनिमम है, यानी कि आप लोगों को उतना अच्छा नहीं मिलेगा लेकिन उसके आसपास के रिटर्न मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप रिस्क की बात करते हो तो उसमें रिस्क ज़्यादा मिलेगा और इसमें रिस्क आप लोगों को कम मिलेगा as compare to pure equity fund. तो I hope मेरे पॉइंट को आप लोग पकड़ पा रहे हो। तो अगर आप लोग investment करना चाहते हो Balance Advantage fund में तो आप लोगों के गोल क्या होने चाहिए? तो गोल एक सिंपल सा होना चाहिए कि लॉन्ग टर्म की प्लानिंग आप लोगों को करनी है। अगर आप लोग शॉर्ट टर्म की प्लानिंग करते हो तो आप लोगों को हमेशा अच्छे रिटर्न नहीं निकल करके आ सकते। लेकिन अगर आप लोगों ने 2020 में इन्वेस्ट करा होता है जनवरी जनवरी में, तो अप्रॉक्स जो बेंचमार्क इनका रखा गया है और कुछ funds ने भी हैं तो उनके एवरेज रिटर्न निकाला जाए तो इन्होंने ऑलमोस्ट 55 टू 60% तक के रिटर्न निकाल करके दिए हैं। तो इस तरह के मार्केट में आप लोगों को अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है, अच्छा investment भी होता है। तो लॉन्ग टर्म में, क्योंकि देखिए अभी ऑल टाइम हाई पे मार्केट हो, आप लोग सोचो कि अगले साल फिर हम बढ़िया रिटर्न निकाल दें यहाँ से इन्वेस्ट करके, तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हो सकता है कि आपको अच्छे रिटर्न निकल करके आ जाए, लेकिन रिस्क ज़्यादा है। तो आपको क्या करना है कि लॉन्ग टर्म की प्लानिंग इस तरह के फंड से करनी है और इस तरह के फंड में आप लोग लमसम अमाउंट भी डाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों का पैसा फंड मैनेजर के ऊपर एक्टिवली काफ़ी ज़्यादा फोर्सफुली इन्वेस्ट होता है। तो इसमें आपका पैसा किसी भी मार्केट कैप के अकॉर्डिंग नहीं डिस्ट्रीब्यूट होता है कि हाँ भैया इसी मार्केट कैप में पैसा डालना है तो डालना है। तो आप लोगों को क्या सोचना है इस फंड के बारे में नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड तो वो भी आप लोग मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दीजिएगा। आप लोगों को बहुत सारे आदित्य बिरला का जो Balance Advantage fund है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, तो आप लोग उसको एक बार देख सकते हो अगर investment करना चाहते हो। बाकी और भी funds हैं जिनको आप लोग देख सकते हो। मैं, मेरा पर्सनली investment उसमें है इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, और फंड ने काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस भी दिए हैं। तो जो लोग भी फंड के बारे में जानना चाहते हैं वो आदित्य बिरला का एक बार देख सकते हैं, लेकिन ये investment एडवाइस नहीं है।
investment करने से पहले आप लोग इसको अच्छे से ठीक ठाक से परख लीजिएगा कि आप लोगों के portfolio में फिट बैठता है कि नहीं, आप लोगों के रिस्क के अकॉर्डिंग ये आता है कि नहीं। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं और वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आ सकेगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।